तो इस वीडियो में हम technical analysis lesson 3 cover करेंगे और अगर आपने Lesson 1 और Lesson 2 नहीं देखा है तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उन लेसन्स का एक लिंक मिल जाएगा। और इस वीडियो का जो हमारा टॉपिक है, it is about how we use candlesticks with the moving average of a stock. तो अगर हम ये दोनों कंबाइन करते हैं तब हमें एक अच्छा एंट्री और एग्जिट मिल जाता है फॉर एनी स्टॉक। तो ये वीडियो देखते जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन क्लिक कीजिए ताकि आपको इस चैनल के लेटेस्ट वीडियो के अपडेट्स मिल जाए। तो क्योंकि इस वीडियो में हम Candlesticks के बारे में बात करेंगे तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि Candlesticks क्या होता है। तो बहुत जन Candlesticks यूज़ करते हैं कोई भी टेक्निकल चार्ट्स को स्टडी करने के लिए। तो as per the definition of candlesticks, a candlestick is a technical analysis tool which helps us determine the price action of the stock, the direction of the trade and most importantly the trend reversal. तो कैंडलस्टिक का एक जो एलिमेंट है उससे हम एक टेक्निकल चार्ट को स्टडी करते हैं जो हमें बताता है कि स्टॉक का जो डायरेक्शन है वो किस दिशा में जाएगा और सबसे इम्पॉर्टेंटली वो हमें इस स्टॉक का एक ट्रेंड रिवर्सल का इंडिकेशन देगा। और ये ट्रेंड रिवर्सल से हम एक स्टॉक में एंट्री भी ले सकते हैं और वो स्टॉक को एग्जिट भी कर सकते हैं। तो कैंडलस्टिक एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वेरिएबल होता है कोई भी technical analysis lesson के लिए। तो चलिए अब हम ये देखते हैं कि एक बेसिक कैंडलस्टिक कैसे दिखता है और उसको हम कैसे इवैल्यूएट करते हैं। तो Candlesticks दो तरीके के होते हैं, एक है ग्रीन कैंडल और एक है रेड कैंडल। तो अगर आप लेफ्ट साइड देखो जो है ग्रीन कैंडल, तो यहाँ पे सबसे पहले हमें एक बॉडी मिलता है और उसके बाद उसके दो स्टेम्स दिखते हैं हमें। तो सबसे पहले ग्रीन कैंडल में जो होता है वो है कि वो एक सर्टन प्राइस में ओपन होता है। तो अगर हम अज्यूम करते हैं 98 एज एन ओपन प्राइस, तो यहाँ से ग्रीन बनना शुरू होता है which is known as the open. उसके बाद वो बढ़ के एक लेवल तक जाता है which is also called the high. और हाई में जाने के बाद which we assume as 105, उसके बाद ये थोड़ा सा डिक्लाइन होके 102 पे क्लोज होता है। तो 102 जो क्लोजिंग जोन है उसे हम कहेंगे as the closing of the candle. और यहाँ पे हमें एक ग्रीन बॉडी देखने को मिलता है विच सिग्निफाइज कि कैंडल 98 में खुला था और वहाँ से ये बढ़ के 105 तक गया और फिर वहाँ से थोड़ा सा सेलिंग होने के बाद ये 102 पे क्लोज हुआ। तो this is what we call a green candle. और ग्रीन कैंडल का डेफिनेशन कुछ ऐसा है, it opens at a lower price and closes at a higher price. बहुत ही सिंपल एक एक्सप्लेनेशन है। और हमने यहाँ पे देखा कि क्लोजेस एट 102, जबकि ये ओपन हुआ था एट 98। और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि 98 में ओपन होने के बाद ये थोड़ा सा डिक्लाइन करता है in the initial periods of the day और वो गिर के एक लो बनाता है, और हम यहाँ पे अज्यूम कर रहे हैं कि 95 का लो बनाया था ये कैंडल और फिर ये कैंडल 102 पे क्लोज किया। तो this is what we call a green candle और इससे हम डिटरमाइन करते हैं a buying pressure in the stock. तो अब हम देखेंगे what is a red candle. तो रेड कैंडल का अगर डेफिनेशन देखें तो it opens at a higher price and closes at a lower price. ये टोटली ऑपोजिट होता है ग्रीन कैंडल का। तो जैसे कि हमने पिछले एग्जाम्पल में देखा था कि 98 एक शेयर का प्राइस है, 98 रुपीज़, और वो क्लोज हुआ 102 रुपीज़ पे। तो एक बाइंग मोमेंटम हमें देखने को मिला ग्रीन कैंडल में। रेड कैंडल में अगर हम अज्यूम करते हैं कि सेम प्राइस स्ट्रक्चर है, तो ये कंपनी का जो ओपन था यानी ओपन प्राइस था वो 102 पे था। वहाँ से कंपनी का जो शेयर प्राइस है वो इंक्रीज करके 105 तक गया और फिर दिन में एक सेलिंग प्रेशर देखने को मिला हमें, और वो सेलिंग प्रेशर देखने के बाद ये कंपनी का शेयर प्राइस गिर के 95 तक आ गया और फिर एक थोड़ा सा रिकवरी हुआ इस कंपनी के शेयर प्राइस में और वो बढ़ के 98 पे क्लोज हुआ। तो इसे हम कहेंगे एक रेड कैंडल जो एक ग्रीन कैंडल का रिवर्स मोमेंटम दिखाता है and this shows a selling pressure in the stock. तो अब इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि सबसे इम्पोर्टेंट कैंडलस्टिक का पैटर्न क्या होता है। तो बहुत सारे कैंडलस्टिक का पैटर्न्स फॉर्म होता है और अगर आप गूगल करोगे कैंडलस्टिक्स पैटर्न तो आपको बहुत सारे पैटर्न्स देखने को मिलेंगे। पर मेरे हिसाब से जो सबसे इम्पोर्टेंट कैंडलस्टिक के पैटर्न है उसे हम कहेंगे अ हैमर। तो दो टाइप के हैमर के वेरिएशंस होते हैं, एक है ग्रीन हैमर और एक है रेड हैमर, और we can call it an inverse hammer. तो ग्रीन हैमर जो एक ऐसा कैंडल है, this signifies a huge pressure on the buying side, और इसको देखने के बाद हम ये असर्टन कर सकते हैं कि क्या ट्रेंड रिवर्सल आया है कि नहीं। तो इस कैंडल का जो स्ट्रक्चर है, हमने जैसे पिछले स्लाइड में देखा था वैसे ही सिमिलर है। सबसे पहले अगर हम देखें तो इस कैंडल का अगर आप स्टेम देखो तो बहुत बड़ा एक स्टेम है इस कैंडल में, और इसका बॉडी जो है वो थोड़ा सा छोटा है in comparison to the stem. तो सबसे पहले ये कैंडल ओपन होता है एक प्राइस में, वहाँ से एक सेलिंग प्रेशर के बाद ये कैंडल एक लो बनाता है बहुत ही नीचे, और फिर ड्यूरिंग द ट्रेडिंग सेशन एक हैवी बाइंग प्रेशर आता है और ये कैंडल एक हाई बनाता है बहुत ऊपर। फिर वहाँ से एक थोड़ा सा करेक्शन के बाद ये एक सर्टन प्राइस में क्लोज करता है। और इसका जो एक पिक्चराइजेशन है, अगर आप ठीक से देखो तो ये एक हैमर जैसा दिखता है।
सिमिलरली रेड हैमर जो है वो इसका इन्वर्स होता है। सबसे पहले वो एक प्राइस में ओपन करता है, उसके बाद ह्यूज बाइंग प्रेशर के लिए बढ़ के एक हाई बनाता है और फिर हाई से ये गिर के एक लो बनाता है in the trading time frame, और फिर वहाँ से ये थोड़ा सा बढ़ के एक क्लोज पीरियड दिखाता है। तो this is an inverse hammer candle और हम इसे कहेंगे अ रेड हैमर। तो ये जो रेड हैमर के बारे में हमने अभी तक कहा है, ये हमें दिखाता है कि कब एक स्टॉक में एक सेलिंग प्रेशर हमें देखने को मिल सकता है आफ्टर अ सर्टन ट्रेंड। तो हैमर हमें बेसिकली ट्रेंड्स के बाद एक रिवर्सल का सिग्नल देता है, जो हम हमारे नेक्स्ट स्लाइड में और अच्छे से समझेंगे। तो ये रेड हैमर जब हमें दिखता है कोई भी चार्ट में, उसके बाद ऐसा हो सकता है कि एक सेलिंग प्रेशर हमें देखने को मिले और शेयर का जो प्राइस है वो कंसिस्टेंटली गिरते जाए। और ग्रीन हैमर में जब हमें दिखता है वो, तब वहाँ से एक बाइंग ट्रेंड हमें देखने को मिल सकता है और उसके बाद वो शेयर का प्राइस एक के बाद एक बढ़ते जाता है। तो इसलिए ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट कैंडलस्टिक पैटर्न है जिसे हमें अच्छे से स्टडी करना चाहिए और हमारे नेक्स्ट स्लाइड में हम इसको कंबाइन करेंगे विद द Moving Average. तो अब हम बात करेंगे एक कॉम्बिनेशन के बारे में जिससे हमें पता चले कि कब एक ट्रेंड ख़त्म हो रहा है और उसके बाद एक नया ट्रेंड शुरू होने वाला है। तो स्टॉक का प्राइस में हमेशा एक ट्रेंड मूवमेंट होता है और हमारे पिछले दो टेक्निकल एनालिसिस वीडियो अगर आप देखे होंगे तो आपको ट्रेंड के बारे में एक आइडिया ज़रूर हो गया होगा। तो इस वीडियो में हम हैमर प्लस Moving Average को एक एम्फेसिस देंगे, क्योंकि अगर आप ये दो इंडिकेशंस को एक साथ कंबाइन करो तब हमें एक अच्छा अपॉर्चुनिटी देखने को मिल सकता है इन अ stocks चार्ट। तो इस स्लाइड में हमने एक बेसिक Moving Average को कंसिडर किया है और Moving Average एक ऐसा चीज़ है जिसे हम बहुत ही इफ़ेक्टिवली यूज़ कर सकते हैं। तो Moving Average का एक पीरियड होता है। तो अगर हम इस वीडियो में जैसे 10 Moving Average पीरियड को कंसिडर कर रहे हैं तो बेसिकली 10 Moving Average का एक लाइन होता है। तो Moving Average का जो लाइन है it is formed by taking the average of the periods time. तो 10 पीरियड का जो Moving Average हम यहाँ पे कंसिडर कर रहे हैं, तो इस करंट कैंडल से पिछले 10 कैंडल का जो एक एवरेज प्राइस है क्लोजिंग का, उसका एक लाइन होता है ये Moving Average का लाइन। और ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन इसलिए होता है कि हमारा जो करंट कैंडल है वो हमें बताएगा कि ये जो Moving Average का लाइन है ये इसके ऊपर ट्रेड कर रहा है कि उसके नीचे। तो अगर 10 Moving Average लाइन के नीचे ये कैंडल अभी प्लेस्ड है तो वो सिग्निफाई कर रहा है कि ये 10 पीरियड का जो Moving Average का एवरेज प्राइस है उसके नीचे ट्रेड कर रहा है and it is not a very bullish sign. और अगर वो 10 Moving Average पीरियड्स के ऊपर ट्रेड करता है then it is a bullish sign.
तो अब अगर आप इस डायग्राम को देखो तो सबसे पहले आपको ये Moving Average 10 का एक पीरियड का लाइन दिखेगा। तो हमने ये देखा है कि 10 moving average period is the most effective period when we combine it with a hammer. तो अगर आपको Technical Analysis चार्ट में ऑप्शन मिलता है to change the moving average, तो इस मेथड में आप 10 Moving Average को कंसिडर कीजिएगा। तो उसके बाद आपको यहाँ पे बहुत सारे डिफरेंट कैंडल्स देखने को मिलेंगे, रेड कैंडल, ग्रीन कैंडल, ऐसे बहुत कैंडल्स देखने को मिलेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे एक हैमर देखने को मिलेगा। तो ये हैमर एक जो पैटर्न है इसे हम ढूंढते हैं एक चार्ट में। तो हैमर को हम कहेंगे ग्रीन हैमर क्योंकि ये ग्रीन हैमर है। उसके बाद हमें ये देखना है कि ये Moving Average के ऊपर है या Moving Average के नीचे है। तो सबसे पहले हमें ये देखना है कि ये जो Moving Average है वो किस दिशा में जा रहा है, it is sloping downwards. तो ये एक नेगेटिव साइन होता है यूजुअली, क्योंकि तब हमें पता चलता है कि trend of the stock is moving down. उसके बाद ये जो हैमर है, अगर ये Moving Average के नीचे आता है, हमें वैसा ही हैमर चाहिए। तो वो मिलने के बाद हमें वेट करना होता है एक ट्रेंड कॉन्फर्मेशन का। और वो ट्रेंड कॉन्फर्मेशन कब होता है कि जब Moving Average के ऊपर एक क्लोजिंग आए कैंडल का, तब हम सिग्निफाई करेंगे एक ट्रेंड कॉन्फर्मेशन। तो अगर आप एक से, हाँ, अगर आप ये चार्ट को ठीक से देखो तो हैमर के बाद हमने एक ट्रेंड कॉन्फर्मेशन का वेट किया यहाँ पे, और जब Moving Average के ऊपर एक ग्रीन कैंडल का ओपनिंग हुआ और क्लोजिंग हुआ, यानी ये वाला जो कैंडल है, ये कैंडल जब हमें देखने को मिला after the hammer above the moving average, तब हम इसे सिग्निफाई करेंगे as a trend confirmation of the buying trend. और इससे पहले एक शायद सेलिंग प्रेशर था या एक कंसोलिडेशन फेज था, और उसके बाद एक हैमर देखने को मिला और फिर एक पॉजिटिव कैंडल जो हमें Moving Average के ऊपर देखने को मिला after the green hammer being below moving average, हम कहेंगे इसे a trend confirmation in the buying side. और जब ऐसा होएगा तब ये शेयर का प्राइस बढ़ते जाएगा and it will reach a period of high. और उसके बाद अगर आप हाई का पीरियड्स देखो तो वहाँ पे हमें वेट करना है एग्जिट के लिए। तो एग्जिट आप तब करोगे जब आपको एक रेड हैमर देखने को मिले, और उस सिर्फ रेड कैंडल देखने से आप एग्जिट करोगे तो आप बहुत सारे प्रॉफिट्स लूज आउट कर जाओगे। तो उसलिए हमें यहाँ पे भी एक ट्रेंड कॉन्फर्मेशन का वेट करना पड़ेगा। तो जब रेड हैमर आता है वो आएगा Moving Average के ऊपर, क्योंकि तब ये जो डायरेक्शन है स्टॉक का या Moving Average का वो पॉजिटिव में रहेगा। तो जब ऐसा रहेगा हमें एक Moving Average के ऊपर इन्वर्टेड हैमर देखना पड़ेगा या ढूंढना पड़ेगा, और हमें यहाँ पे एक रेड हैमर देखने को मिलता है। रेड हैमर देखने के बाद हमें वेट करना है एक जो कैंडल का opening and closing below the moving average, जो सिग्निफाई करेगा एक trend confirmation on the selling side. तो यहाँ पे जो मार्क किया हुआ कैंडल है, अगर आप देखो तो ये ओपन हुआ था ऑन द moving average और क्लोज हुआ था बिलो द moving average. तो ये हमें एक ट्रेंड कॉन्फर्मेशन दिखाया और उसके बाद अगर आप ठीक से देखो तो ये चार्ट में ये शेयर का प्राइस गिरते गया over a period of time. तो इसे हम कहेंगे हैमर प्लस Moving Average का एक कॉम्बिनेशन और ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉम्बिनेशन है। अगर आपको ये पार्ट ठीक से समझ नहीं आया तो फिर से ये पार्ट देखिए, क्योंकि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है कोई भी बेसिक Technical analysis समझने के लिए। तो चलिए जल्दी से एक लाइव एग्जांपल देखते हैं by combining the moving average and the hammer pattern. तो जैसे कि हमने पिछले स्लाइड्स में देखा था, हमें सबसे पहले एक ग्रीन हैमर ढूंढना चाहिए जो Moving Average के नीचे हो। तो अगर आप ये चार्ट देखो जो कि रिलायंस का वन डे चार्ट है, तो आपको बहुत सारे हैमर्स इस जोन में दिखेंगे, जैसे कि ये एक हैमर हुआ। तो इस हैमर को हम इसलिए कंसिडर नहीं करेंगे क्योंकि हैमर तो आया था पर उसके बाद कोई भी एक positive green candle moving average के ऊपर नहीं आया, तो इसे हम एक नल पोजीशन कहेंगे। उसके बाद हमें एक और हैमर दिखा था यहाँ पे, इसे भी हम इसलिए कंसिडर नहीं करेंगे क्योंकि उसके बाद एक हमें अच्छा बॉडी देखने को नहीं मिला अबव द Moving Average. और फिर आया ये एक हैमर, और इसके बाद अगर आप देखो तो नेक्स्ट जो कैंडल आया वो ओपन हुआ एट द Moving Average और क्लोज हुआ above the moving average by creating a big body. तो ये हमें एक कॉन्फर्मेशन मिला, और ये कॉन्फर्मेशन मिलने के बाद अगर आप देखो तो कंसिस्टेंटली ये शेयर का प्राइस बढ़ते गया और ये आई थिंक 1100 से बढ़ के 1262 तक चला गया। तो this showed a tremendous buying pressure from the stock after the confirmation. और उसके बाद हमें यहाँ पे कोई एग्जिट इसलिए नहीं देखने को मिला क्योंकि एक हैमर हमें यहाँ पे नहीं देखने को मिला कंसिस्टेंटली। Uh, तो यहाँ पे एक हैमर आया था इन्वर्टेड रेड कलर का, पर उसके बाद ग्रीन कैंडल आ गया और बहुत देर के बाद एक यहाँ पे बॉडी हुआ, तो इसको हम कंसिडर नहीं करेंगे। फिर आता है, आ, है एक हाई ऑफ 1300, और 1300 हाई के आने के बाद आप अगर इस कैंडल को देखो, यहाँ पे एक इन्वर्टेड कैंडल हमें देखने को मिला और उसके बाद हम एक कंफर्मेशन का वेट करेंगे और कॉन्फर्मेशन आपको मैक्सिमम 5 कैंडल्स के अंदर मिलना चाहिए। तो यहाँ पे अगर आप देखो कॉन्फर्मेशन के बाद फोर्थ कैंडल आई थिंक एक कॉन्फर्मेशन दिया हमें, जहाँ पे ओपनिंग एंड क्लोजिंग बोथ हुआ Moving Average के बिलो। तो यहाँ पे आपको पोजीशन एग्जिट कर देना चाहिए और यहाँ पे अगर हम पोजीशन एग्जिट करते तब हमें एक अच्छा प्रॉफिट मिलता फ्रॉम 1100 टू the 1262 zones. पर आप ये याद रखिए कि ये सिर्फ एक मैकेनिज्म है ये चार्ट में एंट्री और एग्जिट लेने के लिए। इसके बाद हम और बहुत सारे मैकेनिज्म्स या technical analysis टेक्निक्स सीखेंगे जिससे हम ये असर्टन कर सके कि कब हमें प्रॉफिट बुक करना चाहिए और कब हमें हमारा नया पोजीशन लेना चाहिए। उसके लिए आप सबसे पहले हमारा जो पैटर्न वीडियो है ट्रेंड का उसे देखिए। I think it is lesson 2 of technical analysis, और आने वाले जो technical analysis के ऊपर वीडियोस होंगे उसे भी आप ठीक से देखिएगा ताकि आप एक इफेक्टिवली अच्छा पोजीशन ले सको with the help of technical analysis. ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो ये वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर क्लिक कीजिए ताकि आपको इस चैनल के लेटेस्ट वीडियो के अपडेट्स मिल जाए। और अगर आपको Fundamental Analysis और Technical Analysis के बारे में और सीखना है तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वो सारे ट्यूटोरियल्स के लिंक मिल जाएंगे।